दोस्तों, अगर आपको इमरजेंसी में लोन की जरूरत पड़ जाती है तो एक जो पेमे एप्लीकेशन है वो आपके लिए one of the best application हो सकती है, क्योंकि एक RBI registered NBFC approve application है और यहाँ पर आप सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर पूरे पचास हज़ार रुपये तक की लोन ले सकते हो। हालांकि यहाँ से आप ज़्यादा अमाउंट की भी लोन ले सकते हो, लेकिन उसके लिए आपके पास कोई ना कोई इनकम का प्रूफ होना चाहिए। अगर आपके पास इनकम का प्रूफ है तो यहाँ पर आपको दस लाख रुपये तक की लिमिट भी मिलेगी। लेकिन आज मैं बात करूंगा विदाउट इनकम प्रूफ वाले लोन पर, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके पास कोई इनकम का प्रूफ नहीं होता और उसको अगर इमरजेंसी में लोन की जरूरत पड़ जाती है तो आज के वीडियो में दोस्तों मैं बताने वाला हूं कि इस एप्लीकेशन से आप कैसे लोन अप्लाई कर सकते हो और कैसे उसे अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो। तो ए टू जेड प्रोसेस इस वीडियो में आपको मिलने वाला है, तो उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेंगे। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारी हर आने वाले इसी तरीके से न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, आज के वीडियो में हम इस Payme India के बारे में बात करेंगे कि यहाँ से हम कैसे लोन ले सकते हैं। तो लोन अप्लाई करने से पहले हम इसकी थोड़ी सी जानकारी देख लेते हैं, उसके बाद मैं यहाँ पर आपको लाइव प्रूफ लोन अप्लाई करके भी दिखाऊंगा और उसे अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करके भी दिखाऊंगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम इसकी रेटिंग की बात करें तो 3.7 की रेटिंग है और 5 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है। और यहाँ पर आपको जो भी लोन मिलेगी वो एक RBI registered NBFC approve company के थ्रू ही मिलेगी और आप चाहे सेलेक्ट पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉय, दोनों कैटेगरी में यहाँ से आप आसानी से लोन ले सकते हो। अब दोस्तों इसमें आपको दो तरह की लोन देखने को मिलती है। एक है शॉर्ट लोन जिसमें आपको पचास हज़ार रुपये की लोन मिलेगी, लेकिन उसमें आपको वन टाइम पेमेंट करना होगा। हालांकि यहाँ पर आपको टेन्योर नब्बे दिन का मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आपको जितना भी टेन्योर मिले उसमें आपको वन टाइम ही पेमेंट करना होगा। और दूसरी है ईएमआई लोन जिसमें 10 लाख रुपए तक की लिमिट मिलेगी, लेकिन इसमें आपको फ्लेक्सिबल रीपेमेंट ऑप्शन मिल जाता है। तीन महीने से लेकर 24 महीने का टेन्योर मिलेगा, लेकिन इस लोन को लेने के लिए आपके पास कोई ना कोई इनकम का प्रूफ होना चाहिए। तो आज हम इसके बारे में बात नहीं करेंगे, हम शॉर्ट लोन के बारे में ही आज के वीडियो में बात करेंगे। अब दोस्तों नीचे आता है तो यहाँ पर बताया गया है कि हम एक RBI registered NBFC approve application है और इसका लेंडिंग पार्टनर भी यहाँ पर बताया हुआ है। इनके साथ टोटल पांच एनबीएफसी जुड़ी हुई है जो यहाँ पर लिमिट प्रोवाइड की जाती है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको ये जो शॉर्ट लोन मिलेगी वो सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर ही मिलने वाली है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन करके लोन अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस आपको समझा देते हैं। तो यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर हमसे कुछ परमिशन पूछी जाएगी और आगे हमें किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी वो यहाँ पर बताया जाएगा। तो हमें यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सिंपली I agree पर क्लिक कर देना है। तो हमसे यहाँ पर मोबाइल नंबर पूछा जाएगा तो मोबाइल नंबर यहाँ पर हम एंटर करेंगे और गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हम एंटर करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा जिसमें यहाँ पर हमसे कुछ पर्सनल डिटेल पूछी जाएगी, जिसमें यहाँ पर हमारा फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करना है, यहाँ पर हमारा पैन कार्ड नंबर एंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर एंटर करनी है और यहाँ पर हमारा जेंडर चूज करना है। और उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर हमारा एरिया का पिन कोड नंबर एंटर करना है, यहाँ पर एड्रेस लाइन में हमारा पूरा एड्रेस दे देना है और उसके बाद यहाँ पर ये पूछ रहे हैं कि इसकी जो एनबीएफसी है वो आपकी केवाईसी की डिटेल सेव कर सकते हैं, तो उसे आपको इसका परमिशन देना होगा, तो यहाँ पर आपको यस ही करना होगा। और उसके बाद इस बॉक्स पर टिक करके असाइन क्रेडिट पर क्लिक कर देना है। जैसे असाइन क्रेडिट पर क्लिक करेंगे तो कुछ परमिशन पूछी जाएगी, ये सारी परमिशन को हम अलाउ करेंगे तो हम पहुंच जाएंगे इस एप्लीकेशन के होम पेज में। अब होम पेज में दोस्तों यहाँ पर आपको दो लोन देखने को मिल जाएगी। एक है शॉर्ट लोन, जिसमें पहले आप पच्चीस हज़ार रुपये तक की लोन ले सकते हो, उसका आप रेगुलर यूज करके टाइम पर रिपेमेंट करोगे तो यहाँ पर आपको पचास हज़ार रुपये तक की लोन भी मिलेगी। अब यहाँ पर शॉर्ट लोन की बात करें तो यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये की लोन मिलेगी, जिसे आप वन टाइम में पेमेंट कर सकते हो। कोई भी डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है, तीन महीने तक का समय यहाँ पर मिल जाता है और तीन से चार मिनट के अंदर ये लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाती है। और उसके बाद है यहाँ पर ईएमआई वाली लोन, जिसमें यहाँ पर दो लाख रुपए तक की लिमिट बताई हुई है, लेकिन आपके केस में हो सकता है यहाँ पर दस लाख रुपए तक की लिमिट भी शो करे। अब इसमें दोस्तों आपको इजी ईएमआई का ऑप्शन मिल जाता है, पेपरलेस प्रोसेस रहेगा, बारह महीने तक का टेन्योर मिल जाता है और चौबीस घंटे के अंदर इस लोन को आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो। अब इस लोन को लेने के लिए यहाँ पर अप्लाई now पर क्लिक करना है तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर ऊपर बेनिफिट बताया हुआ है कि इस लोन पर क्या क्या हमें बेनिफिट मिलने वाला है और नीचे दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि आपको बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना होगा और प्रोफेशनल डिटेल देनी होगी, जिसमें आपसे कंपनी की डिटेल वगैरह सारा कुछ पूछेगा। तो हम दोस्तों यहाँ पर एक सेलिड पर्सन नहीं है तो हम इस लोन को अभी नहीं ले सकते हैं, तो हम यहाँ से बैक आ जाते हैं और बात करते हैं एक शॉर्ट लोन के बारे में। अब शॉर्ट लोन को लेने के लिए यहाँ पर हमें अप्लाई now पर क्लिक करना है। तो अब यहाँ पर हमसे केवाईसी करने को बोलेगा। अब केवाईसी हमें डिजी लॉकर के थ्रू आधार कार्ड से केवाईसी कर लेना है, जो कि मैंने ऑलरेडी कर लिया है। अब जैसे दोस्तों यहाँ पर आप केवाईसी कंप्लीट कर लोगे तो यहाँ पर आपकी एलिजिबिलिटी के आधार पर आपको एक क्रेडिट लिमिट दी जाएगी। जैसे कि आप हमारे केस में देखोगे तो यहाँ पर हमें आठ हज़ार रुपये तक की क्रेडिट लिमिट मिल चुकी है। यहाँ पर आप देखोगे तो हमारी बेसिक डिटेल भी हमने वेरीफाई कर दी है और केवाईसी भी कर दी है। अब यहाँ पर हमें एग्रीमेंट साइन करना है और इस लोन अमाउंट को हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करवा लेना है। तो अब यहाँ पर दोस्तों हमें एक ऑप्शन मिलेगा गेट नाउ, उस पर हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने दोस्तों नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें हमें यहाँ पर लोन अमाउंट और टेन्योर चूज करना है। अब यहाँ पर हमारे केस में देखोगे तो हमें आठ हज़ार रुपये की लिमिट मिली है। यहाँ से हम इसे कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। हम चाहे तो एक हज़ार रुपया भी ले सकते हैं और हम चाहे तो आठ हज़ार रुपये की लोन भी हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करवा सकते हैं। अब नीचे दोस्तों यहाँ पर टेन्योर आया है। अब यहाँ पर तीन डेट बताई हुई है, इनमें से कोई भी एक डेट हमें चूज करनी है। हम यहाँ पर जो भी डेट चूज करेंगे उतनी डेट को हमें यहाँ पर रिपेमेंट करना होगा। तो यहाँ पर आप देखोगे तो एक है एक सितंबर, दूसरा है सात सितंबर और तीसरा है दस सितंबर। तो इनमें से कोई भी डेट हम चूज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर दस सितंबर चूज करेंगे तो यहाँ पर हमें इकतीस दिन का समय मिल जाएगा। तो हम यहाँ पर दस सितंबर चूज कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सी कैलकुलेशन, उस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारे लोन पर कितने कितने फीस एंड चार्ज लगाए जाएंगे वो यहाँ पर हमें शो कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप देखोगे तो अगर यहाँ से हम आठ हज़ार रुपये के लोन लेते हैं तो हमें टोटल आठ हज़ार तीन सौ छब्बीस रुपया रिपेमेंट करना होगा। जीरो पॉइंट बारह परसेंट पर डे के हिसाब से इंटरेस्ट लगाया जाएगा, बारह सौ रुपया प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी, दो सौ सोलह रुपया जीएसटी लगाया जाएगा। तो ये प्रोसेसिंग फीस में जीएसटी इंक्लूड हो जाएगा और यहाँ पर हमें टोटल चौदह सौ सोलह रुपया प्रोसेसिंग फीस पे करनी होगी और हमारे बैंक अकाउंट में आएगी छह हज़ार पाँच सौ चौरासी रुपया। तो अगर हम इसका कैलकुलेट करें और अगर हम यहाँ से आठ हज़ार रुपये के लोन लेते हैं तो हमें सत्रह सौ से अठारह सौ रुपया जितना ज़्यादा चुकाना रहेगा सिर्फ एक महीने के अंदर।
तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा चार्ज हैवी है, लेकिन अगर आपको इमरजेंसी में लोन चाहिए तो इस एप्लीकेशन की तरफ आप आ सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आपको सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर लोन मिल जाते हैं। तो लोन लेने से पहले दोस्तों आपको अपना फीस एंड चार्ज जरूर देख लेना है। उसके बाद अगर यहाँ से आप लोन लेना चाहते हो तो यहाँ पर आपको अपना लोन का रीजन चूज करना होगा। तो यहाँ पर सिलेक्ट लोन रीजन पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पर बहुत सारे रीजन आ जाएंगे। इनमें से हमारा जो भी रीजन हो यहाँ पर हमें सिलेक्ट कर लेना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने की फैक्ट स्टेटमेंट आ जाएंगे। इसमें दोस्तों हमारे लोन की सारी जानकारी रहेगी, उसे हमें एक बार अच्छे से देख लेना है और उसके बाद सिंपली यहाँ पर हमें कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो अगले पेज में हमें यहाँ पर ऑटो पे सेटअप करना होगा। अब ऑटो पे सेटअप यहाँ पर हमारा फेल पड़ा हुआ है तो हम यहाँ पर ट्राई अगेन पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पर ऊपर हमारी लोन की सारी डिटेल रहेगी। अब नीचे दोस्तों यहाँ पर हमारा बैंक चूज करना है कि कौन सी बैंक में हम इस लोन अमाउंट को लेना चाहते हैं और कौन सी बैंक से हम ऑटो पे सेटअप करना चाहते हैं। दोनों एक ही बैंक से होगा। तो हम यहाँ पर सिलेक्ट बैंक पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने बहुत सारी बैंक आ जाएगी। इनमें से हमें बैंक का नाम सिर्फ चूज करना है तो ये ऑटोमेटिक से हमारा बैंक अकाउंट नंबर वगैरह सारा कुछ उठा लेगा। अब यहाँ पर हमें चूज करना है कि हम ऑटो पे सेटअप नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं या क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर नेट बैंकिंग चूज करते हैं और रजिस्टर नाउ पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और हमसे यहाँ पर नेट बैंकिंग का यूजर नेम और पासवर्ड पूछा जाएगा। वो यहाँ पर एंटर करके लॉगिन करेंगे तो हमारे बैंक में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हम एंटर कर देंगे तो हमारा ऑटो पे सेटअप यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हमारे सामने लोन एग्रीमेंट आएगा, उसे हमें साइन करना होगा और जैसे ही लोन एग्रीमेंट साइन कर लेते हैं तो हमारी लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होने के लिए प्रोसेसिंग में चली जाएगी और कुछ ही घंटे के अंदर ये लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाती है। हालांकि मुझे अभी लोन की जरूरत नहीं है तो मैं यहाँ पर दोस्तों आगे का प्रोसेस कंप्लीट नहीं करूँगा। फिर भी अगर आप चाहते हो कि मैं यहाँ से लोन लेके बताऊँ तो मुझे कॉमेंट में बताओ। मुझे अगर ज़्यादा कॉमेंट आएंगे तो इस लोन अमाउंट को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करके भी आपको लाइव प्रूफ बताऊँगा। लेकिन फिलहाल के लिए अभी मेरे दो जगह पर लोन चालू है तो मैं इस लोन को लेना नहीं चाहता। मैंने यहाँ पर आपको 90% प्रोसेस बता दी है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको ऑटो पे सेटअप कंप्लीट करना है और एग्रीमेंट साइन करना है। तो ये दो स्टेप कंप्लीट कर लोगे तो ये लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाती है। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आपको इमरजेंसी में लोन की जरूरत है तो आप ये पेमी एप्लीकेशन की तरफ आ सकते हो। यहाँ पर आपको सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड की डिटेल पर ही लोन मिल जाते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। और आपको ये एप्लीकेशन कैसे लगी, क्या यहाँ से आपको लोन मिली है या नहीं, मुझे कमेंट में जरूर बताना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।